Hello foodies, welcome back to my channel. आज मैं आप सभी के साथ मेरे पर्सनल फेवरेट बिस्किट की recipe शेयर करने वाली हूँ, वो भी बिना oven के, बिना अंडे के। ये है सिंपल इजी jeera biscuit की recipe जो कि चाय वगैरह के साथ बहुत अच्छा जाता है और इसे बनाना कितना आसान है ये तो वीडियो देख के ही आपको समझ में आ जाएगा। इसे हम बनाएंगे गेहूं के आटे और घी के साथ। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं और देखते हैं कि ये कैसे बनता है। सबसे पहले आपको जो सूखे इंग्रेडिएंट्स हैं यानी कि आटा वगैरह वो छान लेना है। तो इसके लिए आपको मेजरिंग कप की भी ज़रूरत नहीं है, घर की ही नॉर्मल कटोरी से जिसमें हम दाल सब्ज़ी वगैरह सर्व करते हैं, आधा कटोरी के जितना मैंने गेहूं का आटा लिया है, आधा कटोरी के जितना मैदा लिया है। आप चाहे तो पूरा मैदा ले सकते हो या फिर पूरा गेहूं का आटा ले सकते हो, बट मिला के ज़्यादा अच्छा टेक्सचर आता है। इसमें मैंने ऐड कर दिया जिस चम्मच से हम खाना खाते हैं दो चम्मच के जितना वनीला कस्टर्ड पाउडर अगर है तो ऐड कर दें, नहीं तो दो चम्मच के जितना कोई सा भी आटा और ऐड कर दें। आधा छोटा चम्मच के जितना इसमें मैंने नमक डाल दिया। उसके बाद आधा छोटा चम्मच के जितना baking पाउडर डालने के बाद ये एक चौथाई छोटा चम्मच के जितना मैंने baking सोडा ऐड कर दिया। आप देख सकते हो सारी ही चीज़ें मैंने उसी चम्मच से नाप के आपको दिखाई हैं, तो इसी तरीके से आपको लेना है। इसे छान लेंगे और एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये बनाना बेहद आसान है, एक बार तो ये recipe ट्राई करना आपको बनता है। अगर आप jeera biscuit के फ़ैन हैं तो फिर आप फिर घर में ही बनाना शुरू कर देंगे। यहाँ पे मैंने एक चम्मच के जितना ज़ीरा लिया है। मुझे ज़ीरे के साथ अजवाइन का भी फ्लेवर अच्छा लगता है तो मैंने आधा छोटा चम्मच के जितना अजवाइन भी डाला है। अगर आपको कम्प्लीटली jeera biscuit बनाना है तो अजवाइन वाला स्टेप स्किप कर सकते हैं। थोड़ा सा इसे हम ड्राई रोस्ट करेंगे, थोड़ा सा भूनेंगे ताकि एक अरोमा आ जाए। दो से तीन मिनट ड्राई रोस्ट करने के बाद इसे बेलन की मदद से थोड़ा सा क्रश कर लें। मैंने आपको मिक्सी में करके इसलिए नहीं दिखाया क्योंकि हमें इसका पाउडर नहीं बनाना है, हल्का सा दरदरा ही टेक्सचर चाहिए, तो बेलन से ही हल्के हाथ से इसे क्रश कर ले। कम्प्लीटली इसका पाउडर नहीं बनाना है, ध्यान में रखना है आपको। तो बिल्कुल ऐसा ही टेक्सचर चाहिए, मैं आपको दिखा दे रही हूँ। इस टाइम पे ज़ीरे और अजवाइन की इतनी अच्छी खुशबू आ रही है। मुझे पर्सनली जो ज़ीरे अजवाइन वाला बिस्किट होता है वो सेवरी बिस्किट होता है, नमकीन बिस्किट होता है। मुझे मीठे बिस्किट से ज़्यादा सेवरी बिस्किट पसंद है। तो एक बार तो आप ये recipe ज़रूर ट्राई करें। इसमें अजवाइन और ज़ीरे का बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। तो इसे हमने जो ड्राई रोस्ट करके डाला है इससे उसका फ्लेवर और ज़्यादा इन्हेंस होगा। इसका आधा भाग ज़ीरे अजवाइन का मैं अभी ऐड कर दे रही हूँ, थोड़ा सा बाद में ऊपर से गार्निश के लिए बचा के रखा है मैंने। तो जो ड्राई इंग्रेडिएंट्स है जो हमने छान के रखा था उसमें मैंने आधा ज़ीरा अजवाइन डाल दिया है और थोड़ा सा बचा लिया है। इसे मिक्स कर लेंगे। अब हम तैयारी कर लेते हैं क्रीमिंग की। क्रीमिंग मतलब जो हम वेट इंग्रेडिएंट्स को एक साथ फेंटते हैं उसकी बात कर रही हूँ मैं। तो यहाँ पे मैं शुद्ध देसी घी लेके आपको दिखा रही हूँ। आप डालडा भी यूज़ कर सकते हैं यानी कि वनस्पति घी, या फिर बटर भी यूज़ कर सकते हैं, बट मैं घी के साथ दिखा रही हूँ।
एक तिहाई कप के जितना आपको घी लेना है, इसी चम्मच से मैंने आपको नाप के दिखाया, पाँच से छः चम्मच के जितना आपको घी लेना है तो वो आपका एक तिहाई कप के जितना हो जाएगा। और घी जमे हुए फॉर्म में लेना है, ये नहीं कि पिघला हुआ घी है, बहरा है, उससे उतना अच्छा टेक्सचर नहीं आएगा, थोड़ा सा जमा होना चाहिए। अगर गर्मी ज़्यादा है आप इसे थोड़ी देर के लिए फ्रिज में रख दें जब तक कि ऐसा जम नहीं जाता है। अब इसमें आपको ऐड करना है दो से तीन चम्मच के जितना पिसी हुई चीनी, वही हमारी रोज़मर्रा वाली चीनी को मैंने मिक्सी में डाल के पीस दिया है। उसी चीनी का मैं उसी चम्मच से नाप के तीन बार मैंने लिया है, तो थ्री टेबल स्पून आप मान सकते हो। आपको अगर थोड़ा सा ज़्यादा मीठा पसंद है आप ज़्यादा डाल सकते हो, बट चूँकि ये सेवरी बिस्किट है तो मैं तीन चम्मच से ज़्यादा नहीं डाल रही हूँ। जिनको थोड़ा सा फीका पसंद है वो दो चम्मच भी डाल सकते हैं। अब आपको अच्छे से फेंटना है। अगर आपके पास इस तरीके से हैंड विस्क नहीं है, आप चम्मच या फोक की भी मदद से सात से आठ मिनट तक अच्छे से फेंटें। ये देखिए इसके सॉफ्ट पीक्स निकल आए हैं। ये घी और चीनी जो हमने अच्छे से फेंटी है, बिल्कुल ऐसा टेक्सचर हो जाना चाहिए। शुरुआत में जितनी क्वांटिटी थी अभी आपको ज़्यादा भी लग रहा होगा क्योंकि हवा भर गई है और काफ़ी अच्छे से लाइट हो चुका है। पहले जो घी का रंग था पीला था, अभी आप देख सकते हो काफ़ी वाइट हो चुका है। तो बिल्कुल ऐसा टेक्सचर चाहिए, इससे आपके जो बिस्किट है काफ़ी खस्ता बनेंगे। इसमें मैंने ऐड कर दिया जो हमने छान के रखा था सारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स। चम्मच से अच्छे से मिक्स कर लें। पहले चम्मच से मिक्स कर लें, फिर उसके बाद हाथों की मदद से उसको बस आटा इकट्ठा करना है, हमें गूंदना नहीं है। मैं आपको दिखा दे रही हूँ, बहुत ज़्यादा हमें इस पर फोर्स नहीं लगाना है, बस इकट्ठा हो जाए आटा, ऐसा ही हमको टेक्सचर चाहिए। अगर आपका आटा बहुत ज़्यादा ड्राई आपको लग रहा है, इकट्ठा नहीं हो रहा है, जैसे मैं कर रही हूँ, आप देख सकते हैं सारा आटा अपने आप इकट्ठा होना शुरू हो गया है। आप क्या कर सकते हो, एक या फिर दो चम्मच, उसी चम्मच से जिससे हमने चीनी वगैरह नापी है, एक या दो चम्मच के जितना दूध ऐड करें, उससे ज़्यादा नहीं। जितना क्रम्बली होगा ना आपका बिस्किट उतना क्रिस्पी और उतना खस्ता बनेगा। तो ये देखिए सारा आटा एक साथ इकट्ठा हो गया है। डो अभी लूज़ हो चुका है क्योंकि घी रूम टेम्परेचर पे आ चुका है। इसे हम थोड़ी देर के लिए फ्रिज में रखेंगे ताकि थोड़ा सा सख्त हो जाए। तो मैंने करीबन 20 मिनट या फिर आधे घंटे के लिए रखा था, उससे ज़्यादा नहीं रखा था। आपको एक घंटे तक रखने की ज़रूरत नहीं है, जैसे मैंने कराची बिस्किट वगैरह में दिखाया था। आप आधे घंटे बाद भी निकालोगे तो आराम से बेलने लायक हो जाएगा। अब यहाँ पे मैं दो तरीके से दिखा रही हूँ, एक oven में और एक बिना oven के गैस पे। तो इस तरीके से एक स्टील की प्लेट है जिसे पहले हमने नॉर्मल रिफाइंड ऑयल से ग्रीस कर लिया, ऊपर से बटर पेपर रख के वापस से ग्रीस कर लिया। अगर आपको घर पे बटर पेपर किस तरीके से बनाना है वो देखना है तो मैंने कराची बिस्किट वाली recipe में घर पे नॉर्मल पेपर से कैसे बटर पेपर बनाएं सिखाया है, आप जाके चेक कर सकते हो। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा या फिर ऊपर जो आई बटन में लिंक रिफ्लेक्ट हो रहा है वहाँ से भी जाके आप चेक कर सकते हैं। ये देखिए मैंने बीस मिनट के बाद अपना डो निकाल लिया। थोड़ा सा हार्ड हो चुका है, मतलब इतना हार्ड नहीं है कि काम नहीं हो सकता, बट अच्छे से आ, मतलब फर्म हो चुका है।
इसे एक शेप दें और बेलन की मदद से इस तरीके से बेल लें। आपको इसके साइड्स कटे फटे दिखेंगे, बट डोंट वरी, उसमें कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं, उसे हम कट करके निकाल देंगे और वापस से बेलेंगे। मैं बिना किसी सांचे के दिखा रही हूँ कि अगर आपके पास आ, मतलब कुकी कटर वगैरह नहीं है तो किस तरीके से आप biscuit बनाएं। बहुत ही आसान है। चाकू तो हम सभी के घर पे होता है, तो शेप हम इसी से देंगे। थोड़ा सा आपको थिकनेस रखनी है, जो आपने बेला है एक सेंटीमीटर की थिकनेस होनी चाहिए कम से कम। एकदम से पतला होगा ना तो biscuit बहुत जल्दी मतलब कलर आ जाएगा, और जो टाइमिंग मैं आपको बताऊंगी उस टाइम में आप बोलोगे कि आपका biscuit जल गया है या फिर ज़्यादा रेड हो गया, तो थोड़ा सा मोटा रखें। साइड साइड के हिस्से हटा दें, उसे वापस इकट्ठा करके आपको सेम प्रोसेस रिपीट करना है, उसको फिर से बेलना है। ये मैं पहले निशान लगा ले रही हूँ। ये देखिए कितने अच्छे से ये चौकोर हमारे biscuit बन गए। दोस्तों मैं एक चीज़ भूल गई थी, बेलते वक्त ही मुझे थोड़ा सा ऊपर से डालना चाहिए था ज़ीरा, बट मैं भूल गई थी। मैंने कट करने के बाद वापस से ऊपर से थोड़ा सा स्प्रिंकल कर दिया। आप उंगली की मदद से प्रेस कर सकते हैं, मैं अभी से एडजस्ट कर दूँगी, आप देख सकते हो। तो ये हमारे biscuit ऑलमोस्ट रेडी हैं। ये जो बचा हुआ डो है, अब क्या होता है ना, जैसे स्क्वायर शेप दे रहे हैं तो बार बार साइड साइड वाले हिस्से कट के निकलते रहेंगे, तो आप सोचोगे कि लास्ट तक कैसे बनाएं चौकोर। तो उसका बहुत ही सिंपल सा तरीका है, मैं आपको दिखा दे रही हूँ। ये देखिए थोड़ा सा ज़ीरा और अजवाइन मैंने ऊपर से डाला। अब आपको जो साइड्स है ना, जैसे हम घर में बर्फ़ी वगैरह बनाते हैं, मावा जब हम आ, किसी प्लेट पे थाली पे डालते हैं तो उस पूरे के पूरे मिक्सचर को हम स्क्वायर शेप देते हैं। आपको सेम उसी तरीके से इस डो को भी स्क्वायर शेप देना है, ताकि इस बार इसके साइड से कोई हिस्सा ना काटना पड़े। आराम से चौकोर या फिर रेक्टेंगल शेप आप जो भी दे सकते हैं, आपको जो भी पसंद हो वो दे इसका दे दे। थोड़ा सा इसको प्रिक करना है इस तरीके से फोक की मदद से, ताकि ये फूले ना पूरी की तरह, मतलब जब हम इसको बेक करें एकदम पफअप ना हो जाए, पूरी की तरीके से फूल ना जाए, crispy बने। इसी तरीके से बाकी के भी कर लेंगे। अब प्री हीट करना बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे अगर आप गैस पे बेक कर रहे हो तो यहाँ पे मेरे पास मोटी तली का ये भगोना है, आप कुकर में, कढ़ाई में, जो भी है आपके पास बर्तन जिसमें वो प्लेट अच्छे से फिट हो जाए, उसमें एक स्टील का स्टैंड रख के या फिर एक स्टील की कटोरी पलट के रख सकते हैं अगर स्टैंड नहीं है तो। उसे पहले 10 मिनट के लिए मीडियम आंच पे गरम करें। गरम करना बहुत ज़रूरी है। अगर आप oven में बेक करना चाहते हैं, इन प्री हीटेड oven 180 डिग्री पे, कन्वेक्शन oven है तो कन्वेक्शन मोड पे, ओटीजी है तो ओटीजी पे पहले प्री हीट कर लें, फिर उसके बाद उसे भी बेक करना है 12 से 15 मिनट oven में। गैस पे मुझे लग गए थे करीबन 17 से 18 मिनट।
डिपेंड करता है कि आपने आ, मतलब जो बिस्किट है कितना मोटा काटा है। अब जैसे गैस पे जो बिस्किट बेक होते हैं ऊपर से कलर नहीं आता है तो मैंने एक तवा एकदम अच्छे से गर्म करके ऊपर रख दिया है। ऊपर से भी आँच मिल रही है, नीचे से भी मिल रही है, तो ऊपर से भी इसमें अच्छा खासा कलर आ चुका है। बट मैं आपको डिफरेंस दिखा दे रही हूँ गैस वाले में और oven वाले में क्या डिफरेंस आया है। पीछे से आप टेक्सचर देख सकते हो, बिल्कुल बढ़िया बिस्किट वाला टेक्सचर आया है। अंदर से अभी मैं आपको तोड़ के भी दिखा दूँगी। ये है हमारा oven वाला जो ज़्यादा डार्क कलर का है, जो हल्के रंग का है, जिसमें ऊपर से उतना अच्छा रंग नहीं आया है जितना oven का है, वो है गैस वाला। बट मुझे एक्चुअली गैस वाला ज़्यादा अच्छा लग रहा है, oven वाला शायद मुझे एक दो मिनट कम करना चाहिए था। तो डिपेंड करता है आपने बिस्किट को किस कितनी थिकनेस में कट किया है। तो ये हमारे बढ़िया ज़ीरा ajwain biscuit बिल्कुल रेडी हैं। आप इसे एंजॉय कीजिए चाय वगैरह के साथ। मैं अभी आपको इसको तोड़ के भी दिखा दे रही हूँ कि अंदर से इसका टेक्सचर कैसा है। ये देखिए बिल्कुल बढ़िया खस्ता करारे बने हैं। तो दोस्तों आई होप आप सभी को आज की recipe अच्छी लगी हो। अच्छी लगी हो तो फटाफट इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। अगर कुछ नहीं अच्छा लगा है तो डिसलाइक भी कर सकते हैं। बाकी डिसलाइक करने पे आपको कमेंट सेक्शन में बताना ज़रूरी है कि आपको क्या नहीं अच्छा लगा, ताकि आप लोगों के लिए मैं और अच्छे वीडियोज़ लेके आऊँ फ्यूचर में। बाकी अभी तक आप मेरे चैनल पे अगर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्सक्राइब बटन के बगल में जो एक छोटा सा घंटी जैसा साइन होगा उसे भी याद से दबा दीजिएगा, ताकि जब भी मैं कोई नए वीडियोज़ अपलोड करूँ उनके नोटिफिकेशंस आपसे मिस ना हो। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट टाइम एक नई recipe लेके, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।